हेलो दोस्तों, कैसे हो? तो दोस्तों आज के इस नई वीडियो में आप सबका स्वागत करता हूं। तो दोस्तों यार किस तरीके से ipl चल रहा है, आपका मज़ेदार चल रहा होगा। मतलब यार इतने बैक टू बैक जब अल्ट्रा क्लीनशिप क्लीनशिप कर रहे हो तो मज़ेदार तो चलना ही चाहिए। और जो बचे हुए छः मैचेस में हम लोग यही करने की कोशिश करेंगे। अब इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं मुंबई इंडियंस और सनराइजर्स हैदराबाद के मैच के बारे में, जो कि होने वाला है शाम को साढ़े सात बजे और वेन्यू होने वाला है शेख जायद स्टेडियम अबू धाबी। दोस्तों सेम टाइम पे दो मैचेस स्टार्ट होने वाले, एक दुबई में और एक ये अबू धाबी में, ठीक है। सेकेंड मैच का वीडियो भी आपको मिल जाएगा, ठीक है। अब इस वीडियो के बारे, इस मैच के बारे में हम लोग बात करते हैं। मुंबई इंडियंस की अगर बात करें तो मुंबई इंडियंस अभी भी क्वालिफाई हो सकती है, बट 99% चांसेस नहीं है क्वालिफाई होने के, सिर्फ 1% चांस है। मुंबई को अगर क्वालिफाई होना है तो SRH को 170 प्लस रनों से हराना होगा। जोक नहीं है टी ट्वेंटी क्रिकेट में, वनडे क्रिकेट में भी ये नहीं होता है तो टी ट्वेंटी क्रिकेट की तो बात ही नहीं आती। आ, और एक और बात, अगर SRH पहले बैटिंग करती है तो मुंबई वहाँ पे ही ख़त्म। मतलब टॉस के टाइम पे अगर पता चलता है कि केन विलियमसन ने टॉस जीता है और पहले बैटिंग करने का डिसीजन लिया है, ख़त्म, मतलब वहाँ पे ही मुंबई क्वालिफाई नहीं हो पाएगी, ऑफिशियली के के आर क्वालिफाई हो जाएगी, ठीक है। मुंबई को अगर क्वालिफाई होना है तो मुंबई को पहले बैटिंग करनी ही पड़ेगी, 240, 205, 250 बनाने ही पड़ेंगे और ओपोनेंट टीम को 60-70 रनों में ऑल आउट करना ही पड़ेगा, तब जाके 170 प्लस से मुंबई जीत पाएगी, जो एक्चुअली प्रैक्टिकल में पॉसिबल नहीं है, ठीक है। तो देख के चलोगे, इसी वजह से ये मैच रिस्की है, देख के चलना। आगे बढ़ने से पहले Telegram Channel से जुड़ना, because final updates बहुत मैटर करेंगे। SRH के टीम में चेंजेस हो सकते हैं, उनका लास्ट मैच है, तो बिल्कुल Telegram Channel से जुड़ना। डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिलेगी या तो फर्स्ट कमेंट में आपको लिंक मिलेगी, उस लिंक से ज्वाइन जरूर हो जाना। पिच रिपोर्ट की बात कर ले दोस्तों तो अबू धाबी में स्ट्रगल किया है बैटर्स ने, कुछ मैचेस में रन बने हैं, लाइक यहाँ पे 189 बनाए थे सीएसके ने, फिर आरआर ने चेस कर लिया था। पिछले मैच में SRH ने 141 बनाए और आरसीबी चेस नहीं कर पाई थी, मुश्किल हो रहा था उस पिच पे बैटिंग कर पाना, तो देख के चलना। यहाँ पे थोड़ी सी पिच, एक तो कब बहुत अच्छी पिच थी बैटिंग के लिए, फिर बहुत ख़राब थी पिच थी बैटिंग के लिए, तो कहना मुश्किल है। जो भी फाइनल पिच रिपोर्ट मिलेगा टॉस के टाइम पर वही इंपॉर्टेंट होगा और मैं आपको प्रोवाइड कर दूंगा। दोस्तों बात करते हैं SRH की, तो ऑब्वियसली प्लेइंग इलेवन में चेंजेस हो सकते हैं। पिछले मैच में इनकी कुछ इस तरीके से प्लेइंग इलेवन रही थी, सेम प्लेइंग इलेवन पिछले दो मैचेस में इन लोगों ने खिलाई है। टी नटराजन अवेलेबल है तो माइट भी आपको टी नटराजन इस मैच में खेलते हुए दिख सकते हैं। विजय शंकर भी अवेलेबल है बट मेरे हिसाब से वो खेलेंगे नहीं। डेविड वार्नर का हो सकता है कि सनराइजर्स हैदराबाद के लिए ये लास्ट मैच हो, तो हो सकता है कि टीम इनको खिला सकती है लास्ट मैच में। हो सकता है कि अगले साल ये सनराइजर्स हैदराबाद का पार्ट ना बन पाए, तो देख के चलना। हो सकता है आपको डेविड वार्नर या फिर मनीष पांडे खेलते हुए इस मैच में दिख जाए। अब हुआ क्या था तो जेसन रॉय और अभिषेक शर्मा ने पिछले मैच में ओपन किया था। जेसन रॉय ने अच्छी पारी खेली थी, अभिषेक शर्मा जल्दी आउट हो गए थे, एक सिक्स और एक फोर लगा के। केन विलियमसन ने भी अच्छा स्टार्ट किया था, प्रियम गर्ग फिर से फ्लॉप हुए थे, अब्दुल समद भी फ्लॉप गए थे, रिद्धिमान साहा भी दस ही रन बना पाए थे, होल्डर ने जरूर सिक्सटीन रन बनाए थे, राशिद खान सात रन बना के नोट आउट रहे थे।
फिर बेंच पे देखो कि वार्नर ऑब्वियसली रन नहीं बना पाए, बाकी मुझे नहीं लगता इनमें से कोई खेलता आपको दिखने वाला है। मनीष पांडे या फिर वार्नर, दोनों में से शायद आपको कोई खेलता हुआ दिखे। बॉलिंग में भुवनेश्वर कुमार, इन्होंने ज़्यादा विकेट्स नहीं निकाले, बट पिछले मैच में एक विकेट निकाला था, अच्छी बॉलिंग कर रहे थे। Rashid Khan obviously important pick है। जैसन होल्डर ने बहुत अच्छी बॉलिंग करी, सेकंड लेग में इनका परफॉर्मेंस बहुत अच्छा रहा है, देख के चलोगे। उमरान मलिक 153 के स्पीड में इन्होंने लास्ट मैच में बॉल डाला था और इस ipl का सबसे ज़्यादा स्पीड वाला बॉल था, मतलब बहुत ही बढ़िया यंगस्टर मिला इंडिया को। 21 ईयर्स इनकी एज है, 151, 152, 153 इन्होंने बैक टू बैक तीन बॉल्स डाले थे, मजाक नहीं है। तो अगर इनको अच्छे से नर्चर किया जाता है, ग्रो किया जाता है, तो ये बहुत बड़े स्टार बन सकते हैं इंडियन क्रिकेट में। सिद्धार्थ कौल की अगर बात, और इनका देखो ना स्ट्राइक इकोनॉमी देखो, 27 रन 4 ओवर, 21 रन 4 ओवर, मजाक नहीं है, ठीक है। सिद्धार्थ कौल अच्छी बॉलिंग इन्होंने भी करी थी, अच्छे डेथ में बॉलिंग करती है। अभिषेक शर्मा ने बॉलिंग नहीं करी थी पिछले दो मैचेस में। संदीप शर्मा के स्टैट्स अच्छे हैं, बट मेरे हिसाब से खेलेंगे नहीं। खलील अहमद के भी चांसेस बहुत कम है खेलने के, विजय शंकर भी नहीं खेलेंगे, नबी नहीं खेलेंगे। बाकी हो सकता है कि आपको इस मैच में टी नटराजन खेलते हुए दिखे, देख के चलना, डेथ में बॉलिंग मोस्टली आपको करते हुए दिखेंगे। दोस्तों बात करते हैं मुंबई इंडियंस की। पिछले मैच जीत के जरूर आए हैं, बट इनके लिए बहुत मुश्किल होने वाला है ये मैच। कुछ इस तरीके से इनकी प्लेइंग इलेवन रही थी। पिछले मैच में इन लोगों ने क्विंटन डिकॉक को ड्रॉप करके ईशान किशन को खिलाया था, कुणाल पांड्या को ड्रॉप करके जेम निशम को खिलाया था। मुझे लगता है कि ये लोग इसी टीम को कंटिन्यू करेंगे, बस एक चेंज हो जाएगा, जयंत यादव के जगह पर राहुल चहर मेरे हिसाब से टीम में आ जाएंगे, बिकॉज अब इस टीम में मतलब एस आर एच में राइट हैंडेड बैट्समैन ज़्यादा है तो राहुल चहर की ज़्यादा जरूरत पड़ेगी, तो मेरे हिसाब से इस मैच में राहुल चहर जरूर खेलेंगे। बाकी मुझे नहीं लगता कोई भी चेंज होगा। हाँ, एक चेंज होगा बैटिंग ऑर्डर, ये दोनों मेरे हिसाब से ओपन जरूर करेंगे, बट उसके बाद हार्दिक पांड्या, पोलार्ड, इनको प्रमोट किया जा सकता है बड़े रन्स के लिए, देख के चलना। अब हुआ क्या, रोहित शर्मा ने 22 की पारी खेली थी, अच्छे लगे थे, दो सिक्सेस लगाए थे, एग्रेसिव खेले थे क्योंकि जल्दी मैच खत्म करना था। ईशान किशन 50 रन बनाए 25 बॉल में नोट आउट। वो 2020 वाले ईशान किशन फिर से देखने को मिले, फॉर्म पकड़ा, अच्छी बैटिंग करी, ओपन किया था। सूर्यकुमार यादव रन जरूर बनाए, यहाँ पे डीएनपी नहीं होना चाहिए, ठीक है, गलती से मेरे से हो गया, डू नॉट प्लेड. ये भी खेले थे, सौरभ तिवारी भी खेले थे पिछले मैच में, तो ये भी गलती से हो गया, हैशटैग आना चाहिए मेरे हिसाब से, जो मैंने गलती से डीएनपी कर दिया, ठीक है। तो हैशटैग इनको बैटिंग नहीं मिली थी, पोलार्ड को भी बैटिंग नहीं मिली थी। हार्दिक पांड्या की बात करें, इन्होंने पाँच बनाए थे छः बॉल में नोट आउट, ठीक है। जेम्स निशम एक ही दो मैचेस में से एक मैच में इनको बैटिंग मिली जहाँ पे ये जीरो पे आउट हो गए थे फर्स्ट लेग में। Jayant Yadav part time batting कर लेते हैं। बेंच पे क्विंटन डिकॉक ऑब्वियसली फॉर्म इनका ठीक था, बट पिछले मैच में कुछ चेंजेस करने थे तो इनको ड्रॉप किया गया था, हो सकता है आपको फिर से खेलते हुए दिखे। कुणाल पांडे के चांसेस थोड़े कम है खेलने के, क्रिसलिन मेरे हिसाब से नहीं खेलेंगे, अनमोल प्रीत भी मेरे हिसाब से नहीं खेलेंगे। बॉलिंग में देखो दोस्तों ट्रेंट बोल्ट अच्छी बॉलिंग इन्होंने अब तक करी है। सेकंड लेग में बहुत विकेट्स इनको नहीं मिली, यही इशू रहा है, बट बॉलिंग अच्छी रही। बुमराह ऑब्वियसली बहुत ज़बरदस्त इनकी बॉलिंग रही, स्पेशली सेकंड लेग में तो बैक टू बैक विकेट्स निकाली। नेथन कुल्टर-नाइल हमारे लिए पिछले मैच के मैच विनर रहे थे। वन साइड हमें विन करवाया था, चार विकेट्स निकाली थी और ये पिचेस ना इनको सूट कर रही है, इन्होंने लाइन लेंथ भी अच्छे से पकड़ी हुई है, तो अगेन इंपॉर्टेंट पिक रहेंगे। कुणाल पांड्या पिछले मैच में खेले नहीं थे, इस मैच में खेल सकते, सामने राइट हैंडेड बैट्समैन है। राहुल चहर पिछले दोनों मैचेस से खेले नहीं, इस मैच में जरूर खेलेंगे, देख के चलोगे। कायरन पोलार्ड ने पिछले मैच में दो ओवर बॉलिंग करी थी, विकेट नहीं मिला था, फिर से आपको एक से दो ओवर बॉलिंग करते हुए दिख सकते। जयंत यादव ने पिछले मैच में दो ओवर डाले थे और पोलार्ड ने दो ओवर डाले थे, ठीक है, दोनों को विकेट नहीं मिली थी और मेरे हिसाब से जयंत यादव इस मैच पे ड्रॉप हो जाएंगे। जेम्स निशम का ये सेकंड मैच था और सेकंड लेग का फर्स्ट मैच था, तीन विकेट्स ले गए थे, ठीक है, तीन विकेट ले गए थे, बहुत अच्छी बॉलिंग इन्होंने करी थी। बाकी मुझे नहीं लगता इन चारों में से मतलब रोहित शर्मा तो खेलेंगे, बट धवल कुलकर्णी, एडम मिलने, मार्को यानसन, इन तीनों में से कोई भी मेरे हिसाब से नहीं खेलेगा। दोस्तों पावर प्ले बॉलर्स की बात करें तो ऑब्वियसली मुंबई के लिए ट्रेंट बोल्ट, जसप्रीत बुमराह, कुणाल पांड्या भी डाल सकते हैं अगर खेलते हैं। SRH के लिए भुवनेश्वर कुमार, जेसन होल्डर, ठीक है। डेथ में ऑब्वियसली बुमराह दो ओवर्स, बोल्ट एक ओवर और नेथन कुल्टरनाइल एक ओवर। SRH के लिए Bhuvneshwar Kumar two overs, Siddharth Kaul one over और जेसन होल्डर वन ओवर, ठीक है। वीडियो को लाइक करना बिल्कुल मत भूलना दोस्तों। अब दोस्तों दोनों टीम्स के बीच में हो चुके तीन मैचेस, पिछले तीन मैचेस में से दो मैचेस हुए थे यूएई में, एक मैच हुआ था फर्स्ट लेग में, ठीक है, जहाँ पे शारजा में 208 बनाए थे मुंबई ने और SRH 174 बना पाई थी, जिसमें Quinton de Kock 67, Suryakumar Yadav 27, Ishan Kishan 31 run, Hardik Pandya 28 not out और Kieron Pollard 25 win 13 balls. Boult को दो विकेट थी, बुमराह को दो विकेट थी, वार्नर ने 60 की पारी खेली थी और मनीष पांडे ने 30 की पारी खेली थी, जिसमें सिद्धार्थ कौल को भी दो विकेट्स थी और संदीप शर्मा को भी दो विकेट्स थी। फिर फिर से नेक्स्ट मैच होता शारजा में, जहाँ पे मुंबई 149 बना पाई थी। SRH ने इजीली चेस कर लिया था, एक भी विकेट नहीं गिरने दी थी। सूर्या ने 36 बनाए थे, ईशान किशन 33, डिकॉक 25, पोलार्ड को 41 रन बनाए थे 25 बॉल में। फिर वार्नर ने नॉट आउट 85 बनाए थे 58 बॉल में, रिद्धिमान शाह ने नॉट आउट 58 बनाए थे 45 बॉल्स में, जिसमें संदीप शर्मा को दो विकेट सॉरी तीन विकेट्स थी, जेसन होल्डर को दो विकेट्स थी, शाहबाज नदीम को दो विकेट्स थी। फिर दोस्तों फर्स्ट लेग में मैच हुआ था चेन्नई में, जहाँ पे मुंबई ने 150 बनाए थे और SRH 137 पे ऑल आउट हो गई थी। De Kock 40, Rohit Sharma 32 run, Pollard 35 run not out. फिर बोल्ट को तीन विकेट्स थी, राहुल चहर को भी तीन विकेट्स थी, वार्नर ने 36 बनाए थे 34 बॉल में, मुजीब को दो विकेट्स मिले थी, विजय शंकर को उस मैच में दो विकेट्स मिली थी। दोस्तों हेड टू हेड में देखोगे दोनों टीम्स के बीच में हो चुके 17 मैचेस, जिसमें एमआई ने 9 मैचेस, SRH ने 8 मैचेस, पिछले तीन मैचेस में से दो मैचेस मुंबई, एक मैचेस SRH। ये हेड टू हेड स्टैट्स है, बिल्कुल चेक कर सकते हो। वार्नर, मनीष पांडे, रिद्धिमान शाह तीनों के अच्छे हैं, बट विलियमसन के बहुत खराब स्टैट्स है मुंबई के सामने। मोस्ट विकेट्स में देखोगे संदीप शर्मा बट खेलने के चांसेस कम, भुवनेश्वर कुमार ने अच्छा किया मुंबई के सामने, सिद्धार्थ कौल ने छह मैचेस में बारह विकेट्स निकाले मुंबई के सामने, ये इंटरेस्टिंग है, देख के चलोगे। वही मुंबई की अगर बात करोगे तो मुंबई की ओर से पोलार्ड सबसे ज़्यादा रन 46 के एवरेज से SRH के सामने रन बने और पिछले तीन मैचेस में भी इनके रन बने हैं, देख के चलोगे 78 इनका हाईएस्ट स्कोर रहा था। डिकॉक का 41 का एवरेज है SRH के सामने, रोहित शर्मा का ओनली 18 का एवरेज है, तो रोहित शर्मा ने स्ट्रगल किया SRH के सामने। Same for Surya Kumar Yadav 21 average, Krunal Pandya का 30 का एवरेज है, देख के चलोगे।
मोस्ट विकेट्स अगर देखोगे तो बुमराह को थर्टीन विकेट से, और कुल्टर नाइल को नाइन विकेट से, बोल्ट को एट विकेट से और राहुल चहर को पाँच मैच में पाँच विकेट से एस आर एच के सामने। फिर वेन्यू स्टैट्स देखोगे तो मुंबई की ओर से मुंबई ने इस वेन्यू पे दस मैचेस खेले, सात मैचेस मुंबई जीता है, तीन मैचेस मुंबई इस वेन्यू पे हारा है। और ये कुछ वेन्यू स्टैट्स है जिसमें देखोगे तो सूर्य कुमार यादव का फोर्टी का एवरेज है, रोहित का थर्टी फाइव का एवरेज है, डिकॉक का थर्टी का एवरेज है, हार्दिक पांड्या फोर्टी सेवन का एवरेज है, पोलार्ड का फोर्टी फाइव एवरेज है। तो इस वेन्यू पे इन सब बैट्समैन ने अच्छा किया है। विकेट्स में भी देखोगे तो बुमराह को इस वेन्यू पे अठारह विकेट से, राहुल चहर को दस विकेट से, बोल्ट को भी नाइन विकेट से देख के चलोगे। फिर एस आर एच की अगर बात करो दोस्तों तो एस आर एच ने इस वेन्यू पे खेले छः मैचेस, तीन मैचेस जीता है, तीन मैचेस हारा है। और अगर देखोगे तो मोस्ट रन केन विलियमसन इस वेन्यू पे सिक्सटी के एवरेज से इस वेन्यू पे रन बनाए विलियमसन ने। Manish Pandey twenty four average, David Warner का थर्टी फाइव का एवरेज है, ठीक है। और होल्डर ने यहाँ पे तीन मैचेस में फिफ्टी वन रन और पिछले मैच में जेसन रॉय ने फोर्टी फोर की पारी खेली थी इस वेन्यू पे। मोस्ट विकेट्स राशिद खान को इस वेन्यू पे सात विकेट से, नटराजन को छः विकेट से, मतलब सब बॉलर्स ने ठीक ही परफॉर्म किया, बहुत अच्छा नहीं किया है। अब दोस्तों देखते हैं प्लेयर बैटल्स। तो रोहित शर्मा, राशिद खान एक बार आउट कर चुके हैं, भुवनेश्वर कुमार ने एक बार आउट किया है, सिद्धार्थ कौल भी आउट कर चुके हैं, होल्डर भी आउट कर चुके हैं, ठीक है। फिर डिकॉक की बात करें तो डिकॉक को राशिद खान ने एक बार, भुवनेश्वर कुमार ने एक बार और सिद्धार्थ कौल ने एक बार आउट किया है। सूर्य कुमार यादव की बात करें तो भुवनेश्वर कुमार एक बार आउट कर चुके हैं, सिद्धार्थ कौल एक बार आउट कर चुके हैं। वही ईशान किशन की बात करोगे तो सिद्धार्थ कौल ने एक बार और नटराजन ने एक बार आउट किया है, सौरभ तिवारी को राशिद खान ने एक बार आउट किया है। फिर चलते हार्दिक पांड्या पे तो राशिद खान दो बार आउट कर चुके हैं, सिद्धार्थ कौल ने भी दो बार आउट किया, इंटरेस्टिंग है ये। कायरन पोलार्ड को भुवनेश्वर कुमार ने चार बार आउट किया है, ठीक है। Jason Holder two times out कर चुके हैं बट सिक्सटी सिक्स रन भी दिए हैं। राशिद खान ने एक ही बार आउट किया है, ठीक है, ये भी इंटरेस्टिंग है। वही चलते कुणाल पांड्या पे तो राशिद खान एक बार, भुवनेश्वर कुमार एक बार, सिद्धार्थ कौल एक बार, ठीक है। तो अच्छे प्लेयर बैटल्स थे। एस आर एच के बैट्समैन वर्सेस मुंबई के bowler Jason Roy, Boult one time, Nathan Coulter Nile one time, बाकी किसी ने आउट नहीं किया है। केन विलियमसन की बात करें तो कुणाल पांड्या टू टाइम्स आउट कर चुके हैं, Coulter Nile one time, Neesham one time, Boult one time और बुमराह वन टाइम। फिर चलते रिद्धिमान शाह पे तो Trent Boult one time, Jasprit Bumrah one time, Krunal Pandya one time, Nathan Coulter Nile one time, ठीक है। तो सबने लगभग एक एक बारी आउट किया हुआ है। दोस्तों वीडियो को लाइक करना बिल्कुल मत भूलना। दोस्तों बनाते हैं स्मॉल लीग की टीम। ईशान किशन ओपन करते तो ऑब्वियसली इनको हम लोग पिक करके चलेंगे। डिकॉक को पिछले मैच में खिलाया नहीं था, बट अगर डिकॉक खेलते तो ईशान किशन नंबर चार पे चले जाएंगे, फिर आपको क्रेडिट्स के प्रॉब्लम्स आएंगे, थोड़ा देख के चलना है। रिद्धिमान शाह को अभी थोड़ा सा बैटिंग ऑर्डर में नीचे डाला गया है तो मैं ज़्यादा रिकमेंड नहीं करूंगा for small league, but grand league में फिर भी ट्राई कर सकते हो। हो सकता है इस मैच में श्रीवत्स गोस्वामी खेले रिद्धिमान शाह की जगह पे, ठीक प्लेयर है, ज़्यादा रिकमेंड मैं स्मॉल लीग में करूंगा नहीं, बट ग्रैंड लीग में ट्राई कर सकते हो। Batting section Kane Williamson, Rohit Sharma, Jason Roy, Surya Kumar Yadav, all four are important for small league, but चारों को मैं एक साथ नहीं ले पाऊंगा, तो अभी के लिए मैं सूर्य कुमार यादव को ड्रॉप कर रहा हूँ। इन तीनों को हम लोग अभी के लिए लेके चलेंगे। हार्दिक पांड्या, इनको ना प्रमोट किया जा सकता है इस मैच में, वन डाउन टू डाउन कहीं पे भी, ठीक है। पिछले मैच में टू डाउन भेज दिया था, तो आपके लिए बहुत अच्छे ग्रैंड लीग पिक है, जरूर आप लोग ट्राई कर सकते हो। अब्दुल समद एस आर एच की ओर से रोटेट करोगे, सौरभ तिवारी को भी एक हाथ दो टीम में रोटेट करना, प्रियम गर्ग को रोटेट कर सकते हो। वार्नर मनीष पांडे अगर खेलते तो फिर हम लोग उनको कंसिडर करके अलग से टीम बनाएंगे।
चलते ऑलराउंडर सेक्शन में, होल्डर इंपॉर्टेंट है, लेके चलेंगे। उसके बाद पोलार्ड को भी प्रमोट किया जा सकता है, एक दो और बॉलिंग भी कर सकते हैं, प्लस इनको प्रमोट भी किया जा सकता है because S R H के सामने इनके बहुत अच्छे स्टैट्स है, देख के चलोगे। थोड़े क्रेडिट के इशूज़ है तो मैं नहीं ले पाऊंगा अभी के लिए, हम लोग जेम्स निशम को ही लेते हैं because ये बॉलिंग देंगे तीन से चार ओवर, तो हम लोग इनको ले लेते हैं, ठीक है। अभिषेक शर्मा को भी मेरे हिसाब से ओपन में फिर से भेजा जाएगा, पिछले मैच में भी ओपन किया था, इस मैच में भी ओपन कर सकते हो, तो आप लोग इनको बिल्कुल अपनी टीम में रख सकते हो। कुणाल पांड्या आते हैं तो बिल्कुल ट्राई कर सकते हो बिकॉज सामने राइट हैंडेड बैट्समैन होंगे, उनके सामने अच्छा कर सकते, बाकी कोई और मुझे खेलता हुआ नहीं दिखता है। Bowling section Bumrah, Rashid Khan, Nathan Coulter Nile, all three are very important, तीनों विकेट टेकर्स है, तीनों ने अब तक विकेट्स निकाली है। बोल्ट ने ज़्यादा विकेट्स नहीं निकाली बट मैं स्टिल इनके साथ कंटिन्यू करना चाहता हूँ। मुंबई के लिए बहुत इंपॉर्टेंट मैच है, पूरा दम मुंबई लगाएगी और हो सकता है कि बोल्ट अब विकेट्स आपको निकालते हुए दिखे, तो मैं अभी के लिए बोल्ट के साथ जा रहा हूँ। भुवी को ले सकते हो अगर एस आर एच पहले बॉलिंग करती है, सेम फॉर सिद्धार्थ को ले सकते हो, उमरान मलिक को ग्रैंड लीग में ट्राई करना, हो सकता है अपने पेस से तीन चार विकेट ले जाए बिकॉज मुंबई बहुत ज़्यादा क्विक बैटिंग करने की कोशिश करेगी, उस चक्कर में किसी भी बॉलर को विकेट दे सकती है, उमरान मलिक को भी दे सकती है, कोल को भी दे सकती है, भुवनेश्वर कुमार को भी विकेट दे सकती है, तो सारे डिफरेंशियल प्लेयर ट्राई करना। राहुल चहर आते ना तो ये आपके लिए गेम चेंजर इस मैच में साबित हो सकते थे, आप इनको भी अपनी टीम में रख सकते हो। फिर हम लोग बोल्ट को ड्रॉप करके राहुल चहर को ले सकते हैं यहाँ पे, और फिर हम लोग सिंपली यहाँ पे पोलार्ड को भी ले सकते हैं, ठीक है। ये चीज़ हम लोग कर सकते हैं अगर राहुल चहर फाइनली टीम में आ जाते हैं, जो मुझे लगता है कि आ जाएंगे, ठीक है। अभी के लिए बोल्ट लेते हैं और अभी साढ़े आठ क्रेडिट्स आपके पास बचेंगे, कोई भी बॉलर ले सकते हो आप, जिसे चाहो उसे ले लो, ठीक है। और मुंबई पहले अगर ये बॉलिंग करती है एस आर एच पहले, तो इन इन तीनों में से कोई भी अपनी टीम में रख लेना, मोस्ट लाइकली सिद्धार्थ कौल या फिर भुवनेश्वर कुमार को रखना जरूर, बिकॉज इनको विकेट्स मिल सकती है। मैं अभी के लिए क्या करूँ, यहाँ पे हार्दिक पांड्या के साथ जा रहा हूँ, क्यों? बिकॉज मुझे लगता है कि इनको प्रमोट किया जा सकता है और ये अच्छे खासे रन बना सकते हैं। अगर ये सेट हो जाते हैं, अगर राशिद खान को ये झेल लेते हैं तो ये रन बना सकते हैं। तो हार्दिक पांड्या फिर पोलार्ड आपके लिए इस मैच में गेम चेंजर साबित होंगे। और बॉलिंग सेक्शन में राहुल चहर अगर खेलते हैं तो ये तीन प्लेयर्स आपके लिए गेम चेंजर साबित हो सकते हैं अगर मुंबई अच्छा करती है। और अगर एस आर एच अच्छा करती है तो बॉलिंग सेक्शन में सिद्धार्थ कौल, भुवनेश्वर कुमार और उमरान मलिक, ये जो तीन प्लेयर्स हैं इन तीनों में से कोई भी आपके लिए गेम चेंजर साबित हो सकता है, देख के चलना। अब दोस्तों इस टीम में कैप्टन वाइस कैप्टनसी की बात करें तो ऑब्वियसली जसप्रीत बुमराह को मैं दे रहा हूँ मेरी कैप्टनसी, ठीक है। और वाइस कैप्टनसी में बहुत सोच रहा था ईशान किशन, रोहित शर्मा, इन दोनों में से कोई एक ट्राई कर लूँ। अभी के लिए मैं रोहित शर्मा के साथ जा रहा हूँ, ठीक है। आप चाहो तो ईशान किशन के साथ भी जा सकते हो, मैं जा सकता हूँ मेरी फाइनल टीम में ईशान किशन के साथ, देख के चलना, ठीक है। अभी के लिए वही करते, बुमराह को कैप्टनसी देते, ईशान किशन को हम लोग दे के चलते हैं अभी के लिए वाइस कैप्टनसी, ठीक है। मैच रिस्की है, इन्वेस्टमेंट बहुत कम के चल करके चलोगे, बैटिंग ऑर्डर ऊपर नीचे हो सकती है, इसी वजह से मैंने आज प्रेडिक्शंस नहीं दिए हैं, ठीक है। प्रेडिक्शंस का सेक्शन मैंने ऐड नहीं किया है बिकॉज मुंबई की टीम में बैटिंग ऑर्डर में चेंजेस होंगे तो प्रेडिक्शंस ऊपर नीचे हो सकते हैं, तो मैं वो नहीं करना चाहता हूँ। तो नो प्रेडिक्शंस, इन्वेस्टमेंट बहुत कम होना चाहिए, मेनली ग्रैंड लीग पे फोकस करके चलोगे, जो मैंने आपको गेम चेंजेस बताए उनको जरूर ग्रैंड लीग में ट्राई करना।
दोस्तों Final Updates के लिए Telegram Channel से जुड़ना, because Final Updates इस मैच के लिए बहुत ज़्यादा मैटर करेंगे। और Telegram Channel की लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में फिर फर्स्ट कमेंट में लिंक मिलेगी, उस लिंक से ज्वाइन जरूर हो जाना। दोस्तों यार सपोर्ट दिखाओ, बैक टू बैक विन करवा रहा हूँ। कल के दोनों मैचेस अल्ट्रा क्लीन स्वीप हमारे रहे थे, फर्स्ट मैच तो प्रॉपर अल्ट्रा क्लीन स्वीप था। तो यार सपोर्ट करो, वीडियो पे लाइक करो, वीडियो पे कमेंट करोगे ना तो बहुत अच्छा लगेगा। यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया जल्दी से सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी जरूर प्रेस कर देना। Thank you so much guys for watching.